पाकिस्तान में जो हो रहा है वो पूरी दुनिया में उसकी फजीयत की वजह बन गया है दूसरी ओर ग्लोबल बॉस के तौर पर प्रधान मंथरी नरेंद्र मोधी का कद बढ़ता जा रहा है और इस बढ़ते कद को देख पाकिस्तानी परिशान है पाकिस्तानियों को ये पानी पानी कर रहा है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को आस्टेलिया के पीम ने बॉस क्यों कहा उसकी पूरी कहानी आज विदेश मंतरी डॉक्टर एस जैशंकर ने बताई मोदी कैसे पूरी दुनिया में भारत को नई पहचान दिला रहे हैं दुनिया आज भारत को किस नज़र ये से देख रही है और जापान से पापुआ न्यू गिनी और आस्टेलिया तक मोदी कैसे चाय रहे सभी सवालों का जवाब मिलेगा मैं भारत के प्रधान मंत्री को खाली प्रधान मंत्री नहीं मानता मेरे लिए वो एक और अथिती नहीं है मेरे लिए वो गुरू है बिश्व गुरू है पिछले 45 साल में मैं विदेश नीति कर रहा हूँ आज तक मैंने ऐसा दृश्य कभी नहीं देख रहा प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी तीन देशों की यात्रा के बाद दिल्ली लोटे जबर्दस स्वागत हुआ और सबसे ज़्यादा चर्चा आस्ट्रेलिया के हुई आस्ट्रेलिया के पी-म एंथनी अल्बनीज ने मोदी को बॉस कहा तो उसकी इंसाइट स्टोरी जैशनकर ने बताए आस्ट्रेलिया के प्रधान मंत्री ने मोदी जी को कहा दी बॉस दी बॉस अब उसमें भी उसमें भी यह कहानी है क्योंकि वो उनके उनके वो स्पीच में था नहीं उन्होंने बाद में मुझे कहा कि मेरी अंदर की भावना थी और मुझे फ्रकट करने का कहीं अंदर से दबाग थी